आज इंटरनेट और सोशल मीडिया के दौर में कौन रातो रात हीरो बन जाता है कुछ कहा नहीं जा सकता आज सोशल मीडिया जिस तरीके से लोगों को सेलेब्रिटी बना रही है कोई सोच भी नहीं सकता आज भारत हो या पडोसी देश कोई भी आम इंसान सोशल मीडिया के जरी एक बड़ा सिलिबर्टी बन जाता है तो हम कह सकते हैं कि कहीं न कहीं सोशल मीडिया या इंटरनेट एक बड़ा रोल पिले कर रहा है ऐसे में आज इंटरनेट की दुनिया में पडोसी देश के चांद नवाब की रौनक कुछ ऐसी थीद की बॉलिवुड भी इंप्रेस हो गया लेकिन चांद नवाब को सब कहां वो फिर चमा खुटे 2008 में पडोसी देश के रिपोर्टर चांद नवाब का एक वीडियो सामने आया था इसमें वो पीटी सी करते हुए बार बार गलतियां कर रहे थे ये इतना फनी था कि वाइरल हो गया इनकी पॉपलेटी का आलम ये था कि सल्मान खान के फिल्म बजरंगी भाईजान में इस वाकी को दिखाया गया अब चांद नवाब का एक नया वीडियो सोशल मीडिया पर खुब वाइरल हुआ है जिसमें एक बार फिर पीटीसी यानी खबर करते वक्त गलतियां कर रही है नया वीडियो भी उनका उतना ही फनी है आपको बता दें चांद नवाब पड़ोसी देश के निउस चैनल के रिपोर्टर है और अपनी रिपोर्टिंग की वज़ा से पहले भी सुर्कियां बटोर चुके है इस से पहले रेलवे स्टेशन पर उनकी तरफ से की गए रिपोर्टिंग को लोगों ने बड़े चाओ से देखा था उनका ये वीडियो काफी वाइरल हो गया था वो एक रेलवे स्टेशन के पास रिपोर्टिंग कर रहे थे और इस दोरान उने वहां से गुजर रहे लोगों की वज़े से परिशानी का सामना करना पड़ा वो इतना परिशान हुए कि उन्हें कई बार रिटेग भी लेना पड़ा आपको बता दें चांद नवाब की जब पहली वीडियो वाइरल हुई थी तो वो बहुत परिशान हो गये थे वो सोच रहे थे कि आखिर उन्हें जॉब कैसे मिलेगी लेकिन आज वो उनकी इज़त और वो शोहरत की वज़ा ही बन गई ऐसे में हम कह सकते हैं कि टेकनलोजी के इस दौर में इंटरनेट और सोचल मीडिया कहीं न कहीं आम लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म बन गया है कि कैसे वो अपने आपको रात और रात सिलेबिटी बना सकते हैं और शायद सिलेबिटी खुद मचबूर हो जाते हैं उनको अपने प्लेटफॉर्म पर बुनाने के लिए चाहे वो डब्बू अंकल हो या प्रिया प्रिकाश वर्यर हो इस सब सोचल मीडिया के हीरो है एक्सट्राइं टेक रिपोर्ट